Hello everyone, welcome to the new video from Studybuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। सो यार आज के वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं IIM Sambalpur के बारे में। आज के वीडियो के अंदर हम डिटेल में जानेंगे सब कुछ IIM Sambalpur के बारे में कि इसका Admission Process क्या है, placements क्या है, फीस स्ट्रक्चर क्या है, कोर्सेज क्या है, सब चीजों के बारे में हम जानेंगे। तो अगर आप एक न्यू MBA एस्पिरेंट हो तो आपके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स हम स्टार्ट करें, I would like to request you please channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और आप हमारी ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो, वहां पे आपको कैट MBA के mocks and videos free of cost provide होते हैं। और प्लीज हमारे साथ इंस्टाग्राम पे जरूर कनेक्ट हो जाए, हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है Studybuzz underscore education. And friends अगर आप Studybuzz के Pendrive कोर्स में एनरोल करना चाहते हो तो हमारी वेबसाइट है W W W dot Studybuzz dot co dot in. यहाँ जाके कंप्लीट details आपको Pendrive कोर्स के बारे में मिल जाएगी। यहीं आप अपना ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हो। और हर Pendrive के साथ मिलता है आपको एक पोर्टल जिसमें आपको ई बुक्स की facility, topic wise test, sectional mocks, weekly current affairs और ये सारे फुल लेंथ मॉक्स मिलते हैं। इसके अलावा आपको एक स्टडी प्लानर का भी फीचर मिलता है जिसके अंदर आप एक ऑर्गेनाइज मैनर के अंदर अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। अगर इसके रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप हमारे इस नंबर पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हो। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें IIM Sambalpur की, तो IIM Sambalpur कब स्टैब्लिश हुआ है? 2015 में स्टैब्लिश हुआ है। अगर हम इसको कैटेगराइज करने की कोशिश करें तो बेबी IIM की कैटेगरी में ये आता है। अभी ये टेम्पररी कैंपस है IIM Sambalpur का। इनका नया कैंपस भी बन रहा है, अंडर कंस्ट्रक्शन है। तो जैसे ही वो इनका नया state of the art campus बन जाएगा तो जस्ट लाइक बाकी सारे IIMs भी न्यू अपने कैंपस, परमानेंट कैंपस में शिफ्ट हो रहे हैं, ये भी शिफ्ट हो जाएगा। तो अभी ये 12 पहाड़ के अंदर है, 12 हिल्स जिसे कहते हैं, द टेम्पररी कैंपस, जहां एक साइड पे हीराकुद डैम है, वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट अर्थन डैम जिसे कहते हैं, और सराउंडेड है ये माउंटेन से, वरदांत फॉरेस्ट से and Debrigarh wild life sanctuary से। तो काफी पिक्चर्स इसकी पोजीशनिंग करी गई है। नेचुरल ब्यूटी भी है वहां पर काफी ज्यादा। Over the years IIM Sambalpur काफी अच्छा परफॉर्म भी कर रहा है। तो इनका पर्पस अगर देखा जाए तो वहां पे बहुत सारी कंपनीज और industries like NCL, Hindalco, Vedanta, Tata, NTPC, L&T, इन ये सब भी अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करती हैं for real life experiential learning, जो कि IIM Sambalpur के स्टूडेंट्स कर सकते हैं। अगर फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट प्रोग्राम्स के बारे में बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट प्रोग्राम तो इनका MBA का प्रोग्राम है। इसके अलावा इनके पास एग्जीक्यूटिव MBA का भी प्रोग्राम है। एक प्रोग्राम इनका दिल्ली में भी होता है, इसके बारे में बहुत कम लोगों को पता है, MBA फॉर वर्किंग प्रोफेशनल्स, जो कि इनके दिल्ली कैंपस में, जो कि ISID है वसंत कुंज, वहां पे होता है। अगर इसके बारे में आप इंक्वायर करना चाहते हो तो आपको इनकी वेबसाइट के ऊपर कंप्लीट details मिल जाएंगी। अगर फ्रेंड्स हम एलिजिबिलिटी के बारे में बात करें तो एलिजिबिलिटी वही है जो ऑलमोस्ट हर कॉलेज की होती है कि बैचलर्स डिग्री आपके पास होनी चाहिए या।
आपके पास प्रोफेशनल डिग्री होनी चाहिए like C A, C S, I C W A. उसके अंदर मिनिमम 50% मार्क्स आपके होने चाहिए, इक्विवेलेंट सीजीपी होना चाहिए। 45% इन केस ऑफ अगर आप रिजर्व कैटेगरी से आते हो। अगर आप फाइनल ईयर में भी हो तो भी आप एलिजिबल हो अप्लाई करने के लिए। और अगर आपका जो सिलेक्शन होता है वो कंफर्म तभी होता है जब आपका रिजल्ट आ जाता है फाइनल ईयर का, प्रोवाइडेड कोई भी बैक आपकी नहीं होनी चाहिए, कोई भी पेपर आपका छूटा नहीं होना चाहिए। इसके अलावा आईआईएम है तो एक कैट एग्जाम ही लेता है और कोई सेपरेट फॉर्म आपको IIM Sambalpur का नहीं भरना होता। जब आप कैट एग्जाम का फॉर्म भरते हो उसमें जब आप IIM Sambalpur का फॉर्म सिलेक्ट कर देते हो तो ऑटोमेटिकली आप इस कॉलेज के लिए एलिजिबल हो जाते हो। तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, बिकॉज जैसे ही कैट का फॉर्म आएगा हम कंप्लीट फॉर्म फिलिंग की वीडियो भी बनाएंगे जिसमें हम एक्सप्लेन करेंगे कि किस तरीके से आपको इसका फॉर्म भरना होता है। अगर फ्रेंड्स हम Admission Process के बारे में बात करें तो कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया जाता है on the basis of their CAT score जिन्होंने अप्लाई किया होता है। सेकंड राउंड में पर्सनल अपीयरेंस या पर्सनल इंटरव्यू होती है जो कि कैप राउंड के थ्रू होती है, और final selection final composite score के बेसिस पे होता है। वो किस तरीके से होता है उसके बारे में भी हम आगे डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें कैप राउंड, कैप राउंड के बारे में हमने काफी सारी वीडियोस के अंदर ऑलरेडी बात करी हुई है। कैप राउंड का पर्पस सिर्फ इतना है कि नंबर ऑफ इंटरव्यू जो बच्चों को देने पड़े वो बार-बार हर एक आईआईएम के लिए ना देने पड़े। कुछ 9 आईआईएम्स आपस में मिल जाते हैं और उसमें से एक कोऑर्डिनेटर आईआईएम होता है जो इंटरव्यू कंडक्ट कराता है सबके बिहाफ पर, और जो उस इंटरव्यू में मार्क्स आते हैं वो सारे के सारे आईआईएम्स उसी इंटरव्यू को 9 आईआईएम्स मान लेते हैं, जिसके बेसिस पे वो फाइनल कंपोजिट स्कोर को कैलकुलेट करते हैं। तो फ्रेंड्स अगर हम शॉर्टलिस्टिंग क्राइटेरिया के बारे में बात करें तो पर्सनल इंटरव्यू का शॉर्टलिस्टिंग क्राइटेरिया आपकी स्क्रीन के सामने जो था कैप राउंड के लिए कि आपकी सेक्शनल 70 70 70 एंड ओवरऑल 92 होनी चाहिए। ईडब्ल्यूएस में मिनिमम 40 40 40 एंड 70 ये मिनिमम है, फाइनल कट ऑफ इससे ऊपर भी हो सकती है। उसी तरह एनसीओबीसी की आप देख सकते हो कि 45 45 45 एंड 74 है। एससी की 35 35 35 एंड 54 है। ये मिनिमम कट ऑफ है, जो फाइनल कट ऑफ है वो भी आपको अचीव करनी होगी। अगर फ्रेंड्स हम फाइनल सिलेक्शन के बारे में बात करें तो फाइनल सिलेक्शन का क्राइटेरिया क्या है कि कैट को 30% वेटेज देंगे, पर्सनल इंटरव्यू या पर्सनल अपीयरेंस को 25% वेटेज देंगे, वर्क एक्स को 15% वेटेज देंगे, एकेडमिक प्रोफाइल को 15% और डाइवर्सिटी को 15%। अगर हम एकेडमिक प्रोफाइल के बारे में बात करें तो आप देख सकते हो कि 10th, 12th और अंडर ग्रेजुएशन, यहां पे इन्होंने बताया हुआ है कि अगर आपके 92 से ज्यादा है तो यहाँ पे पूरे 2 मार्क्स हैं, 12th में पूरे 5 मार्क्स हैं और ग्रेजुएशन में पूरे 8 मार्क्स हैं। अगर आपके 88 से 92 है तो यहाँ पे फिर 1.8 है, 4.5 है, 7.2 है। तो आप देख सकते हो कि 10-10% हर बार ये कम होता चला जाएगा। और अगर आपके 84 से 88 मार्क्स में है तो यहाँ पे आपको 10th में 1.6 देंगे, 12th में आपको 4 देंगे और अंडर ग्रेजुएशन में 6.4 देंगे। तो इस बेसिस पर यहाँ पे ये एकेडमिक प्रोफाइल को ये वेटेज देंगे।
वर्क एक्स के बारे में अगर हम बात करें तो सेवन से अगर ट्वेल्व मंथ्स का वर्क एक्स है तो नाइन वेटेज मिलेगी, थर्टीन मंथ से ट्वेंटी फोर मंथ्स का है तो ट्वेल्व, ट्वेंटी फाइव मंथ से थर्टी सिक्स मंथ्स का है तो फिफ्टीन, थर्टी सेवन मंथ से फोर्टी एट मंथ्स का है तो टेन, फोर्टी नाइन से सिक्सटी मंथ्स का है तो सेवन। डाइवर्सिटी के बारे में अगर हम बात करें तो मेल स्टूडेंट्स को कोई मार्क्स नहीं मिलेंगे डाइवर्सिटी प्रमोट करने के लिए, फीमेल्स एंड ट्रांसजेंडर को फिफ्टीन परसेंट मार्क्स दिए जाएंगे। अगर फ्रेंड्स हम सीट मैट्रिक्स के बारे में बात करें तो टोटल इनके MBA प्रोग्राम के अंदर थ्री हंड्रेड सीट्स हैं, जो काफी डिसेंट नंबर ऑफ सीट्स हैं, जिसके अंदर से एक सीट आपको अपनी कन्वर्ट करनी है। अगर फ्रेंड्स हम फीस स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो MBA की जो फी है वो अराउंड थर्टीन लाख रुपीस है, प्लस में मिसलेनियस एक्सपेंसेस है। ये फी टेंटेटिव है, इनका जैसे ही लेटेस्ट फी शेड्यूल चार्ट आएगा उसके अंदर ये कंप्लीट बताएंगे कि क्या फी स्ट्रक्चर है। तो जो भी fee structure year on year revise होता है वो आपको उसी अकॉर्डिंग पे करना होता है, लेकिन आपको कोई घबराने की बात नहीं है। कई सारी स्कॉलरशिप्स भी अवेलेबल होती हैं, एज वेल एज आपको बहुत इजीली बैंक लोन भी मिल जाता है, तो जिससे आपकी फीस की वजह से आपकी एजुकेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर फ्रेंड्स हम फाइनल placements के बारे में बात करें तो हाईएस्ट डोमेस्टिक सैलरी सिक्सटी फोर लैक्स की थी, हाईएस्ट इंटरनेशनल भी सिक्सटी फोर लाख रुपीस की थी, एवरेज सिक्सटीन पॉइंट सिक्स थ्री था, मीडियन सिक्सटीन लैक्स था। आप एवरेज देख सकते हैं टॉप टेन परसेंट की थर्टी वन लाख प्लस थी, टॉप ट्वेंटी फाइव परसेंट की ट्वेंटी फाइव लाख प्लस थी और टॉप फिफ्टी परसेंट की ट्वेंटी लाख प्लस थी। टॉप टेन परसेंट मीडियन अगर हम देखें तो ट्वेंटी थ्री प्लस था, टॉप ट्वेंटी फाइव परसेंट मीडियन twenty two point five zero थी और टॉप फिफ्टी परसेंट मीडियन सेवनटीन पॉइंट एट one थी। ओवरऑल अगर हम देखें तो एवरेज जो है वो ट्वेंटी सिक्स परसेंट से इस साल बढ़ा है, मीडियन ट्वेंटी नाइन परसेंट से बढ़ा है, पिछले साल ट्वेल्व पॉइंट फोर टू था जो कि बढ़ के सिक्सटीन हो गया। एवरेज ऑफ ट्वेंटी फाइव परसेंट thirty four percent से बढ़ा है जो एटीन पॉइंट सेवन नाइन से बढ़ के ट्वेंटी फाइव हो गया, काफी अच्छी परफॉर्मेंस है। और हाईएस्ट सैलरी तो बहुत ही ज्यादा बढ़ी है। अगर हम डोमेन वाइज placements देखें तो सेल्स एंड मार्केटिंग में मैक्सिमम ट्वेंटी सेवन परसेंट बच्चे गए हैं, ट्वेंटी वन परसेंट जनरल मैनेजमेंट में, नाइनटीन परसेंट आईटी एनालिटिक्स में, ट्वेल्व परसेंट ऑपरेशंस में, टेन परसेंट कंसल्टिंग में। सेक्टर वाइज placements अगर हम देखें तो बीएफएसआई में थर्टी परसेंट है, आईटी में ट्वेंटी सिक्स परसेंट है, मैन्युफैक्चरिंग में फोर्टीन परसेंट है और बाकी फिर आप देख सकते हो consulting, e commerce, fintech, logistics, FMCG, retail और ऑपरेशंस के अंदर placements हुई है। अगर फ्रेंड्स हम Batch Profile के बारे में बात करें तो इस बैच में थोड़े कम बच्चे थे, वन सिक्सटी सेवन बच्चे थे, जिसमें से ऑलमोस्ट फिफ्टी फिफ्टी परसेंट आप मान सकते हो कि जेंडर रेशियो था। जेंडर वाइज placements आप देख सकते हो कि एक्सपीरियंस बच्चों की नाइनटीन पॉइंट टू फाइव थी और मेल स्टूडेंट एक्सपीरियंस फीमेल्स की नाइनटीन पॉइंट टू फाइव थी, एक्सपीरियंस मेल्स की फिफ्टीन पॉइंट फोर नाइन थी और फ्रेशर्स की आप देख सकते हो कि सेवनटीन पॉइंट टू सेवन थी और मेल्स की थर्टीन पॉइंट फाइव एट थी। तो फीमेल्स ने आउटशाइन किया है मेल्स को यहां पर। उसके बाद फ्रेशर्स थर्टी सेवन परसेंट बच्चे थे, वन से ट्वेल्व मंथ्स वाले फोर्टीन परसेंट बच्चे थे, थर्टीन से ट्वेंटी फोर परसेंट वा-, थर्टीन से ट्वेंटी फोर मंथ्स वाले ट्वेंटी परसेंट थे और ट्वेंटी फाइव से थर्टी सिक्स मंथ्स वाले सिक्सटीन परसेंट बच्चे थे। वर्क एक्सपीरियंस जहां से था आप देख सकते हो thirty percent I T, I T E S यानी कि मैक्सिमम ये इंजीनियर्स, फिर automobile, manufacturing, textile and energy से ट्वेंटी टू परसेंट, काफी हद तक ये भी इंजीनियर्स होते हैं। उसके बाद health care, B F S I, e commerce, telecom, edtech and nineteen percent other experience, other domain से वर्क एक्सपीरियंस था बच्चों का। तो फ्रेंड्स ये सब कुछ था आज के वीडियो के अंदर, जिसके अंदर हमने कंप्लीट डिस्कशन करी IIM Sambalpur के बारे में। वीडियो पसंद आई हो तो यार लाइक जरूर करना। ऐसी वीडियोस हम फ्यूचर में बाकी सारे कॉलेजेस की बनाते रहेंगे। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कॉल, व्हाट्सएप, ईमेल या नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर भी मेंशन कर सकते हो। प्लीज हमारे साथ इंस्टाग्राम पर जरूर कनेक्ट हो जाना। और अगर आपको Pendrive course, live batch या किसी और कोर्स में एनरोल करना है तो हमारी वेबसाइट है, यहाँ पे जाके कंप्लीट डिटेल्स आपको मिल जाएंगी। So thanks a lot, all the best, God bless you.